आजके इस वीडियो में हम सीखेंगे Benko Urbuda के New ATM Card को Activate कैसे क्या जाता है ये प्रोसेस इस वीडियो में हम सीखने वाले दोस्तों आपका Benko Urbuda का New ATM Card है और आपको Activate करना है तो आपको Benko Urbuda की ATM Machine से ही Activate करना होगा Other Benk की ATM Machine में आप अपने New ATM Card को Activate नहीं कर सकते हो ATM card को activate करना है तो उसी bank की ATM machine में activate होगा जिस bank का आपका card है और दोस्तो activate करने के बाद में आप किसी भी bank की ATM machine से cash withdrawal कर सकते हो balance inquiry कर सकते हो या पिर आपको mini statement निकालना है तो आप mini statement भी निकाल सकते हो और दोस्तो आप channel पर पाश्ट time आई हो और आपने अभी तब channel को subscribe नहीं किया है तो इस तरह की informative video पाने के लिए channel को subscribe जरूर कीजीगा और दोस्तो bell icon को भी all पर select कर लेना जब भी मेरा new video है आपको सबसे पहले notification मिलता रहे अब दोस्तो आपको अपने नजदी की बेंको बड़ोदा ATM मसीन पे आना होगा अपने new ATM कार्ड को activate करतने के लिए अब यहाँ पे आपको सबसे पहले इस तरह से कार्ड को ATM मसीन के अंदर डालना है कर्ड को डालते समय द्यां रखना चीप वाला भाग आगी की तरह प्रहना चाहिए और उपर के और रहना चाहिए बाद में दोस्तो यहाँ से आपको language select करना है कुछ second wait करने के बाद में अब दोस्तो यहाँ पे आपको set generate ATM pin यहाँ पे आपको click करना है यहाँ पे आपको complete account number यहाँ पे आपको डालना है तो इस तरह से जो भी आपका account number है यहाँ पे आपको डालना है बाद में आपको correct करना है correct करने के बाद में फिर से आपको same account number फिर से यहाँ पे आपको confirm के लिए डालना है re-enter your 14 digit account number same account number है यहाँपे आपको डालना है, account number डालने के बाद में आपको correct पे click करना है, तो इस तरह से जो भी आपका account के साथ जो mobile number link है वह mobile number यहाँ पे आपको डालना होगा जो भी आपके account के साथ link mobile number है यहाँ पे आपको डालना है mobile number डालने के बार में आपको फिर से यहाँ पे press shift create पे click करना है यहाँ पे click करने के बार में दोस्तों आपके account के साथ जो mobile number link है उस mobile number पे एक one time password प्राप्त हो है आपको OTP प्राप्त हो है वह OTP यहाँ पी आपको डालना है जो आपको mobile के screen पे दिखाए दे रहा है इस तरह से आपके भी account के साथ link mobile number पे OTP प्राप्त हो है वह OTP यहाँ पी आपको डालना है जो आप अपनी choice से set कर सकते हो four digit में pin code नमर यहाँ पे आपको डालना है चार नमर का pin code नमर यहाँ पे आपको डालना है जो आप अपनी choice से डाल सकते हो इस तरह से फिर से वही same pin code यहाँ पे आपको re-inter करना है इस तरह से re-inter करने के बाद में यहाँ पे please wait तो यहाँ पे आपको wait करना है process हो रही है तो यहाँ पे आपको कुछ second के लिए wait करना होगा अब दोस्तो ATM की display पी यहाँ पे आपको successful दिखा देगा और दोस्तो ATM machine आपको एक slip देगा जिसके अंदर भी आपको successfully दिखा देगा तो pin chain successfully तो इस तरह से आप बहुती आसानी से अपने new ATM card को activate कर सकते हो